नमस्कार साथियों, हम हैं Utthan Education के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। कल के वीडियो के बाद आज हम आगे चर्चा कर रहे हैं। कल हमने जो चर्चाएं की थी उनमें हमने पढ़ा था चालकत्व, चालकता, इसके संबंध में। तो मैं चाहूँगा थोड़ा रिवाइज रिवाइज करवा दूं आपको कंडक्टेंस या चालकत्व क्या है। साथियों, चालकत्व को एक तो इंग्लिश में कंडक्टेंस कहते हैं, और कल हमने चर्चा करी थी प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालकत्व कहते हैं। क्या कहते हैं साथियों? प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालकत्व कहते हैं। अर्थात चालकत्व विलयन का विद्युत अपघटय का वह गुण है जो धारा प्रवाह में मदद करता है या धारा प्रवाह का गुण है। विलयन के धारा प्रवाह के गुण को चालकत्व कहते हैं, उस गुण के माप को चालकत्व कहते हैं। ठीक है साथियों, हमने चर्चा की थी कि प्रतिरोध का मात्रक आर का मात्रक होता है ओम, और ये इसका व्युत्क्रम है। It means one by R equal to C conductance, या इसको कई बार जी से भी लिखते हैं, ये होता है। तो ओम का उल्टा ओम इनवर्स, ओम इनवर्स या प्रति ओम, इसका मात्रक होता है। एसआई पद्धति में, एसआई पद्धति में चालकत्व का मात्रक सीमेंस कहलाता है। क्या कहला मित्रों? सीमेंस। ये हो गया चालकत्व, प्रतिरोध का व्युत्क्रम चालकत्व। अब हम बढ़ते हैं चालकता की ओर। धात्विक चालकों में जहां हम प्रतिरोधकता की बात करते हैं या विशिष्ट प्रतिरोध की बात करते हैं, उसी क्रम में विद्युत अपघट्यों के विलयन के लिए हम उसका विपरीत पद शब्द है वो चालकता इस्तेमाल करते हैं। क्या करते हैं? चालकता। यानी चालकता एक विशिष्ट गुण है धातुओं का, जिसे विशिष्ट चालकत्व भी कहते हैं। क्या कहते हैं? विशिष्ट चालकत्व। कल जैसा हमने समझा था वो ये था, यदि धात्विक चालक की बात करें, एक मीटर लंबा तार हो, उसका अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल एक वर्ग मीटर हो, या छोटी इकाई में एक सेंटीमीटर लंबे और एक वर्ग सेंटीमीटर क्रॉस सेक्शन एरिया अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल वाले तार के चालकत्व को विशिष्ट चालकत्व या चालकता कहते हैं। मगर साथियों, हम तो विलयन की बात कर रहे हैं, विद्युत अपघट्य के विलयन की, तो ध्यान देने का, यदि इलेक्ट्रॉनों के मध्य की दूरी एक सेंटीमीटर है और इलेक्ट्रॉनों का क्रॉस सेक्शन एरिया अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल एक वर्ग सेंटीमीटर है, तो ऐसे विलयन की, ऐसे विलयन की चालकत्व को चालकता कहते हैं। वंस अगेन, एक घन सेमी एक मिलीलीटर विलयन के चालकत्व को चालकता कहते हैं। शायद आपने लिख लिया होगा, नहीं लिखा है तो आप वीडियो को पॉज करके धीमा करके आराम से लिख सकते हैं। वंस अगेन बोलता हूं, एक मिलीलीटर विलयन के चालकत्व को चालकता कहते हैं। क्लियर?
विलयन की चालकता की बात करते हैं। हमने कल ये देखा था कि चालकता बराबर होता है one upon R into L by A. Formula हमने वहां विशिष्ट प्रतिरोध से लाए थे, तो यहाँ इस प्रकार का होता है। या वन अपॉन आर प्रतिरोध का व्युत्क्रम है जो रो के स्थान पर आया है, और ए बाई एल की जगह एल बाई ए, ये व्युत्क्रम हो गया। तो यहाँ इकाई बनती है हमारे पास, मात्रक बनता है ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, है ना। और इसको हम ऐसा ही पद्धति में लिखें तो ओम इनवर्स को सीमेंस कहते हैं और सेंटीमीटर इनवर्स भी हो गया। अब बात ध्यान देने की यह है मित्रों कि विशिष्ट चालकत्व या चालकता का मात्रक क्या है। चालकता या विशिष्ट चालकत्व का मात्रक होता है सीमेंस प्रति मीटर। क्या है? सीमेंस प्रति मीटर। ये एसआई मात्रक है, सिस्टम इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय पद्धति का मात्रक है। ठीक है मित्रों, अब आगे ले चलता हूं मैं आपको। कल हमने जहां देखा था कि वन अपॉन आर को हम चालकत्व कहते हैं और एल बटे ए को, एल बाई ए को सेल स्थिरांक कहते हैं, सेल कांस्टेंट कहते हैं। क्या कहते हैं साथियों? सेल कांस्टेंट। मेरा मतलब ये है कि विलयन में इलेक्ट्रोडों के मध्य की दूरी और इलेक्ट्रोड के क्रॉस सेक्शन एरिया के अनुपात को उस सेल का सेल कांस्टेंट कहते हैं। और सेल कांस्टेंट सभी सेलों के लिए, मतलब प्रत्येक सेल के लिए स्थिर होता है, इसलिए सेल स्थिरांक कहलाता है। क्यों होता है, कारण जानिएगा। क्योंकि एक बार सेल बनाए जाने के बाद इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी बदलती नहीं, बदली नहीं जा सकती, और जो इलेक्ट्रोड डाल दिए, डिप कर दिए विलयन में, उनका क्रॉस सेक्शन एरिया संपूर्ण रिएक्शन के दौरान बदलता नहीं। मैं बात कर रहा हूं अक्रिय इलेक्ट्रोड की, इनर्ट इलेक्ट्रोड, ग्रेफाइट का इलेक्ट्रोड हो, प्लेटिनम का इलेक्ट्रोड हो, जो स्वयं रासायनिक क्रिया में भाग नहीं लेते हैं, अपनी सरफेस या सतह अभिक्रिया के लिए प्रदान करते हैं, उनके क्रॉस सेक्शन एरिया में नो चेंज, उनके बीच के डिस्टेंस में डिस्टेंस में दूरी में कोई परिवर्तन नहीं। उस केस में एल बटा ए, दूरी बटे एरिया के अनुपात को विद्युत अपघटन के प्रक्रम में सेलों में हम सेल स्थिरांक कहते हैं। ये सवाल परीक्षा में पूछा जा चुका है। सेल स्थिरांक को हम जी स्टार से लिखते हैं। जी स्टार बराबर होता है एल बटे ए। एल यानी इलेक्ट्रॉनों के मध्य की दूरी, ए यानी अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। ध्यान दीजिए मित्रों, तब सेल स्थिरांक की इकाई बनती है हमारे पास एल बटा ए, यानी ये लंबाई मीटर में लें और ये वर्ग मीटर, तो ये ऊपर आने पर हो जाएगा मीटर की घात माइनस है दो, इसको ऊपर लाने पर, इससे ये एक तो कैंसिल हो गया, एक बच गया, तो हमारे पास इकाई बचेगी प्रति मीटर, मीटर इनवर्स। छोटी इकाई के रूप में हम व्यक्त करें तो प्रति सेंटीमीटर भी कहते हैं। ये Board Exams का प्रश्न बना हुआ है और अन्य परीक्षा में भी पूछा जाता है कि सेल स्थिरांक की इकाई क्या है। तो सेल स्थिरांक की इकाई प्रति मीटर है, प्रति सेंटीमीटर है, छोटी हो तो और प्रति मिलीमीटर भी लिख सकते हैं। ठीक है साथियों, सेल स्थिरांक ज्ञात करने के लिए या किसी विलयन की चालकता ज्ञात करने के लिए विशेष बनावट वाले चालकता सेलों का इस्तेमाल किया जाता है। क्या क्या बोला मैंने? मैंने बोला कंडक्टिविटी सेल विशेष डिजाइन वाले होते हैं।
उनमें विलयन भरकर किसी विलयन या विद्युत अपघट्य की चालकता ज्ञात करते हैं। उनका इस्तेमाल विद्युत अपघट्य की चालकता ज्ञात करने के लिए किया जाता है। यानी मैं यह कहूं वो एक तरह से रेफरेंस सेल होते हैं विद्युत अपघट्य की चालकता ज्ञात करने के लिए। क्या किया जाता है उसमें? उसमें एक विद्युत अपघट्य मानक या स्टैंडर्ड रेफरेंस के रूप में पोटेशियम क्लोराइड का इस्तेमाल किया जाता है। पोटेशियम क्लोराइड का विलयन निश्चित सांद्रता का चालकता सेल में भरकर उसकी चालकता को माप लेते हैं। ये चालकता के मान वैज्ञानिकों द्वारा हमें पहले से उपलब्ध करवाए जा चुके हैं, उपलब्ध करवाए हुए हैं। अब अन्य विलयन को उसमें भरकर हम केसीएल विलयन के साथ तुलना करके किसी भी विलयन की चालकता ज्ञात कर देते हैं और इससे हमें केसीएल विलयन से सेल स्थिरांक पता हो जाता है। सेल स्थिरांक पता लगने के बाद हम उस सेल को व्हीटस्टोन ब्रिज सेतु में जोड़कर, व्हीटस्टोन ब्रिज सेतु में जोड़कर, व्हीटस्टोन ब्रिज सेतु का मायना है फिजिक्स में आपने अच्छे से समझ रखा है, उसमें जो हमारा विलयन है उस विलयन के अज्ञात प्रतिरोध को ज्ञात कर, विलयन के प्रतिरोध को ज्ञात कर व्हीटस्टोन सेतु के संतुलन की स्थिति में अज्ञात प्रतिरोध विलयन के प्रतिरोध ज्ञात कर लेते हैं और प्रतिरोध से, क्या बोल रहा हूं मैं, प्रतिरोध से चालकता का मान ज्ञात कर देते हैं। कैसे ज्ञात करते हैं? इस प्रकार, क्योंकि हमारे पास आ जाता है प्रतिरोध व्हीटस्टोन ब्रिज से और सेल स्थिरांक हमने ज्ञात कर लिया जी स्टार, इन दोनों का गुणा करके हम किसी भी विलयन की चालकता, किसी भी विलयन की चालकता इट मीन्स विशेष चालकत्व, स्पेसिफिक कंडक्टेंस ज्ञात कर लेते हैं। ठीक है मित्रों, ये बात थी हमारे प्रीवियस वीडियो की। आज हम चर्चा करेंगे मोलर चालकता की। किसकी? मोलर चालकता। प्यारे मित्रों, मोलर का मतलब है एक मोल पदार्थ और चालकता से मतलब है विलयन में स्पेसिफिक कंडक्टेंस। तो ऐसा समझेंगे हम, यदि इलेक्ट्रोडों के मध्य की दूरी को एक सेंटीमीटर रखें और इलेक्ट्रोडों का क्रॉस सेक्शन एरिया एक वर्ग सेंटीमीटर हो और उनके बीच में और उनके बीच में यदि एक मोल घुले हुए पदार्थ का विलयन भरा जा सके तो इस विलयन की चालकता को हम कहेंगे मोलर चालकता। क्या कहेंगे? मोलर चालकता। लेकिन इस केस में मोलर चालकता चालकता के बराबर होगी। खैर, मोलर चालकता को इस प्रकार समझते हैं हम, ऐसा विलयन जिसमें एक मोल पदार्थ घुला हुआ हो और इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी एक सेंटीमीटर हो, इलेक्ट्रोडों का क्रॉस सेक्शन एरिया एक वर्ग सेंटीमीटर हो, तो इस विलयन की चालकता को मोलर चालकता कहते हैं। दोबारा बोल रहा हूं, दोबारा बोल रहा हूं, एक मोल लवण युक्त विलयन की चालकता को मोलर चालकता कहते हैं। एक मोल यानी मोल प्रति लीटर, या लीटर आवश्यक नहीं है, विलयन के आयतन अधिक भी हो सकता है। ऐसा विलयन जिसमें विद्युत अपघट्य की एक मोल मात्रा घुली हुई हो और उसके सभी धनायन और ऋणायन आयनिक रूप में प्रेजेंट हो, तो उन सभी आयनों के द्वारा जितना आवेश ले जाया जाएगा उसका परिमाण मोलर चालकता कहलाता है। ठीक है मित्रों, हम मोलर चालकता को इस रूप में भी लिख सकते हैं। मोलर चालकता को लैम्डा एम के द्वारा दिखाया जाता है। कई बुक्स में लैम्डा एम ऐसे लिखते हैं, कई बुक्स में लैम्डा एम इस प्रकार भी लिखते हैं, कई जगह ऐसा भी लिख लेते हैं, लेकिन सामान्य केसेज में लैम्डा एम का इस्तेमाल किया जाता है। इसका उपयोग करते हैं लैम्डा एम का। ठीक है, एक बार फिर इसकी परिभाषा बोलता हूं, कुछ बच्चे लिखना चाहते हैं तो एक ग्राम मोल युक्त विलयन की चालकता को मोलर चालकता कहते हैं। ठीक है मित्रों, तो हमारे पास मोलर चालकता बराबर होगी विशिष्ट चालकत्व गुणा आयतन, या हम इसे तनुता भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? आयतन या तनुता। क्योंकि परिभाषा में हमने कहा है एक ग्राम मूल युक्त विलयन की चालकता। यदि विलयन का आयतन एक मिलीलीटर, एकांक या एक घन सेमी हो तो उस मोलर चालकता को विशिष्ट चालकता भी कहते हैं। मैं यूं कह रहा हूं, यदि विलयन एक मिलीलीटर हो तो उस समय मोलर चालकता विशिष्ट चालकता होती, विशिष्ट चालकत्व होता है या चालकता होती है। मेरा कहने का सेंस ये है कि मानक परिस्थितियों में मोलर चालकता बराबर चालकता, मानक परिस्थितियों में मोलर चालकता और चालकता बराबर होती है। ठीक है, मेरा कहने का रेफरेंस यहाँ ये है, यदि किसी एक घन सेमी विलयन में एक ग्राम मूल विद्युत अपघट्य घुला हुआ है तो उस विलयन की चालकता को ही मोलर चालकता कहते हैं। उम्मीद करता हूं आपके समझ में आ गया। मित्रों, हमने यहाँ ऊपर एक संबंध लिखा है लैम्डा एम बराबर के इंटू वी. वी को हम आयतन कहते हैं, वी को हम इस रूप में भी जानते हैं। आयतन है वो सांद्रता का व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी किसी विलयन का आयतन जितना अधिक होगा सांद्रता उतनी कम होगी। बात समझ में आ गई ना? विलयन का आयतन जितना ज्यादा होगा यानी विलायक जितना अधिक होगा उतना ही आयतन अधिक होगा, तो उस विलयन में लवण की, घुले हुए पदार्थ की सांद्रता उतनी ही कम होगी। इस केस में हम ऐसा लिख सकते हैं <coughs> V समानुपाती वन अपॉन सी। तो यहाँ हम V के स्थान पर यदि C पुट कर दें तो हमारे पास रिलेशन आता है K into one thousand upon C. अब आपके समझ में ये आ रहा होगा, ये प्रश्न उठ रहा होगा, सर ये हजार कहां से आया? हम एक घन सेमी विलयन की बात कर रहे थे, यदि हम विलयन का आयतन एक लीटर लें, कितना लें? एक लीटर, एक मिलीलीटर की बजाय एक लीटर, क्योंकि एक लीटर में एक हजार घन सेमी होते हैं, एक हजार मिलीलीटर होते हैं, इसलिए हम लिख सकते हैं मोलर चालकता बराबर।
चालकता गुणा एक हजार बटे सांद्रता, कंसंट्रेशन। प्यारे साथियों, यह सांद्रता पद के रूप में हम मोलरता का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हम नॉर्मलता का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हम मोलरता का इस्तेमाल करते हैं साथियों, तो अब हम इसको लिखेंगे लैम्डा एम बराबर चालकता गुणा एक हजार बटे मोलर सांद्रता, यानी सांद्रता की इकाई मोलरता के रूप में। मोलर चालकता। मित्रों, बात आती है मोलर चालकता के मात्रक की। मोलर चालकता का मात्रक क्या है? तो चालकता का मात्रक होता है सीमन, बोलिए, प्रति मीटर, और या मोलरता की इकाई होती है मोल प्रति लीटर, मोल प्रति लीटर। समझ रहे समझ रहे मेरी बात? मोल बटे लीटर या मोल प्रति लीटर। इसलिए हमारे पास इकाई बनती है, हम लीटर को घन मीटर के रूप में लिखते हैं। इसके रूप में? घन मीटर के रूप में। तो ये ऊपर आएगा, नीचे माइनस की घात है, ऊपर आ जाएगी तो क्या हो जाएगी? प्लस। तो हमारे पास बनेगा, बचेगा siemen metre inverse into metre की घात प्लस तीन बटे मोल। क्या बचेगा? मोल। इससे ये कैंसिल हो गया, यहां बचा प्लस टू। क्या बचा? Plus two. ये बचा हुआ मित्रों एम स्क्वायर बचा हुआ है और नीचे मोल है। तो हमारे पास इकाई बनती है, निकल कर आती है सीमन प्रति वर्ग मीटर प्रति मोल। या हम इसे यूं भी बोल सकते हैं सीमेंज प्रति वर्ग मीटर प्रति ग्राम मोल, प्रति ग्राम मोल। ये इकाई हमारे पास मोलर चालकता की। ट्वेल्थ Board Exams के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये पूछी गई है, पूछी जा सकती है। सीमन प्रति वर्ग मीटर प्रति मोल। यदि हम इसको मीटर को सेंटीमीटर में लिखें तो यह हमारे पास होगा सीमन प्रति वर्ग सेंटीमीटर प्रति मोल। यानी मोलर चालकता की इकाई मेरे पास आई है मित्रों, हमारे पास एसआई पद्धति में सीमन प्रति वर्ग मीटर प्रति मोल। इसको लर्न करना है, याद करना है, याद रखना है। वंस अगेन मैं आपको याद दिलाता हूं, यदि किसी एक घन सेमी या एक मिलीलीटर आयतन वाले विलयन में विद्युत अपघट्य का एक मोल घुला हुआ है तो उस विलयन की चालकता को मोलर चालकता कहते हैं। ठीक है मित्रों, उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। अब हम आगे ये चलते हैं आपको तुल्यांकी चालकता की ओर। इसकी ओर मित्रों तुल्यांकी चालकता, मोलर चालकता और तुल्यांकी चालकता में बहुत छोटा सा अंतर है, और वो क्या है? अब हम जिस विलयन में एक ग्राम मूल पदार्थ घोला था उसकी जगह एक ग्राम तुल्यांक घोल, कितना? एक ग्राम तुल्यांक। मित्रों एक ग्राम तुल्यांक का मतलब एक ग्राम नहीं है, तुल्यांकी भार के बराबर ग्रामों में मात्रा। क्या कहा मैंने? मैं ये बोला एक ग्राम इक्विवेलेंट या एक ग्राम तुल्यांक का अर्थ है मित्रों तुल्यांकी भार के बराबर ग्रामों में मात्रा, तुल्यांकी भार के बराबर ग्रामों में मात्रा, ठीक है ना। वो एक ग्राम तुल्यांक है। तो एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य की मात्रा युक्त विलयन की चालकता को तुल्यांकी चालकता कहते हैं। ठीक है मित्रों, ऐसा कह सकते हैं तुल्यांकी चालकता विशेष चालकता के कब बराबर होती है? यदि विलयन में एक ग्राम तुल्यांक पदार्थ घुला हुआ हो और विलयन का आयतन एक मिलीलीटर या एक घन सेंटीमीटर हो। इसका अर्थ यह भी है इलेक्ट्रोड एक सेंटीमीटर दूरी पर रखे हो, उनका क्रॉस सेक्शन एरिया अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल एक वर्ग सेंटीमीटर हो। इस कंडीशन में विलयन के अंदर एक ग्राम तुल्यांक पदार्थ घुला हुआ हो तो अब इस विलयन की चालकता ही तुल्यांक की चालकता होती है। इसकी चालकता को ही तुल्यांक की चालकता कहते हैं। लेकिन इतने छोटे आयतन में एक ग्राम तुल्यांक पदार्थ घोलना संभव नहीं है। तब हम कहते हैं एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य की मात्रा युक्त विलयन की चालकता को तुल्यांक की चालकता कहते हैं। ठीक है मित्रों, तो तुल्यांक की चालकता का फॉर्मूला भी हमारे पास, ध्यान दीजिएगा, लैम्डा इक्विवेलेंट इक्वल टू विशिष्ट चालकत्व या चालकता गुणा आयतन। हम लोगों ने अभी चर्चा की कि आयतन है वो सांद्रता के व्युत्क्रमानुपाती होता है। आयतन को हम डाइल्यूशन या तनुता भी कह सकते हैं। क्या बोलते हैं? तनुता भी बोलते हैं। तनुता कंसंट्रेशन के विलोम, रिवर्स, अपोजिट होती है। उस स्थिति में हमारे पास तुल्यांकी चालकता के इंटू बी की बजाय हम लिख सकते हैं के बाई सी। ठीक है, ये उस समय तुल्यांकी चालकता है जब हमारे विलयन का आयतन लीटर में है, विलयन का आयतन लीटर में है। यदि हम विलयन के आयतन को मिलीलीटर में लें, क्या कह रहा हूं मित्रों, लीटर को मिलीलीटर में लें तो हम इसे एक हजार से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये हमारे पास है तुल्यांकी चालकता तब मानी जाएगी यदि हम कंसंट्रेशन की नॉर्मलता इकाई का इस्तेमाल करते हैं। किसका? नॉर्मलता का। ध्यान दीजिए मित्रों, यदि हम लैम्डा इक्विवेलेंट बराबर के इंटू एक हजार बाई एन लिखते हैं, तो हमारे पास ये तुल्यांकी चालकता ज्ञात करने का सूत्र तैयार हो जाता है, आ जाता है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। या के क्या है मित्रों? या के है चालकता, इट मीन्स विशिष्ट चालकत्व, स्पेसिफिक कंडक्टेंस। और एन क्या है? एन सांद्रता की इकाई है, जिसे ग्राम तुल्यांक प्रति लीटर के रूप में व्यक्त करते हैं, अभिव्यक्त करते हैं, लिखते हैं। अब बारी आती है इसकी मात्रक क्या है, इसका यूनिट का है। साथियों ध्यान देने का, इसका मात्रक जिस प्रकार अभी हमारे पास पोलर चालकता का मात्रक था सीमेंस प्रति मीटर वर्ग मीटर प्रति मोल। अब यहाँ ये पदार्थ मोल्स के रूप में नहीं है, किसके रूप में? तुल्यांक के रूप में, तुल्यांकी भार के रूप में। तो हमारे पास ऐसा यूनिट बचेगी, बनेगी सीमेंस प्रति वर्ग मीटर ग्राम प्रति तुल्यांक। ये ऐसा ही यूनिट है इसकी, तुल्यांक की चालकता की। ध्यान दीजिए मित्रों, इसे छोटी इकाई के रूप में लिखूं मैं तो सीमेंस प्रति वर्ग सेंटीमीटर ग्राम तुल्यांक प्रति ग्राम तुल्यांक, इसको ऐसा भी लिखते हैं, ग्राम इक्विवेलेंट भी लिखते हैं और सीधा भी लिखा जा सकता है इक्विवेलेंट की घात माइनस एक है, इक्विवेलेंट इनवर्स। ये दोनों एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, अब हम बात करते हैं अगले टॉपिक की, और वो टॉपिक है हमारे पास चालकता पर तनुता का प्रभाव। क्या है मित्रों? चालकता पर तनुता का प्रभाव। एक बात मैं आपको यहाँ क्लियरिफाई करना चाहता हूं, चालकता, ये चालकता को हम बोलते हैं विशिष्ट चालकत्व। क्या बोलते हैं? विशिष्ट चालकत्व। ध्यान देने का मित्रों, आप लोग ये जानते हो कि चालकत्व तो विलयन का आयतन बढ़ाने पर, विलयन के वियोजन की मात्रा बढ़ने से बढ़ता है, ठीक है। लेकिन जब चालकता की बात करते हैं, स्पेसिफिक कंडक्टेंस की, तो चालकता तनुता से किस प्रकार प्रभावित होती है, चालकता चालकता को प्रभावित करने वाले कारक, इससे पहले प्रीवियस वीडियो में हम चर्चा कर चुके हैं। आज हम केवल स्पेसिफिक रेफरेंस, स्पेशल डाइल्यूशन का या कंसंट्रेशन का क्या इफेक्ट पड़ता है चालकता पर, वो समझेंगे। तो ध्यान देना मित्रों, हम लोगों ने अभी लिखा था लैम्डा बराबर लैम्डा एम या लैम्डा ई क्यू बराबर के इंटू वी। ठीक है मित्रों, हम यहाँ तनुता का मोलर चालकता पर, तुल्यांकी चालकता पर और चालकता पर प्रभाव समझ रहे हैं, ठीक है ना। पहले मैं चालकता पर प्रभाव की बात करता हूं। इस पर है चालकता पर ध्यान देना मित्रों। हम लोग जानते हैं कि जब विलयन का आयतन बढ़ाते हैं, विलयन में विलायक मिलाते हैं, तो विद्युत अपघट्य की सांद्रता घटती है, विद्युत अपघट्य की सांद्रता घटती है। इकाई आयतन में ग्राम मोलों की संख्या, ग्राम तुल्यांकों की संख्या या आयनों की संख्या में कमी आती है। ध्यान देना मित्रों, सीरियसली ध्यान दीजिए, गंभीरता से। जब हम किसी विलयन का आयतन बढ़ाते हैं तो उसकी सांद्रता घटती है। उसकी सांद्रता घटती का अर्थ यह है, एकांक आयतन में उस विद्युत अपघट्य के आयनों की संख्या कम होती है। क्यों? क्योंकि विलयन का आयतन बढ़ जाता है। ध्यान देना, क्या बोल रहा हूं मैं, माना कि हमारे पास ये एक इतने आयतन वाला कोई विद्युत अपघट्य विलयन है और यहाँ पर आयनों की सांद्रता इतनी है। मैं रैंडमली ये बोल देता हूं, यहाँ एकांक आयतन में 100 आयन है। क्या बोला मैं? एकांक आयतन में माना कि विद्युत अपघट्य के 100 धन आयन है या 100 ऋण आयन है। क्लियर? अब मैं इसमें विलायक मिलाता हूं जिससे विलयन का आयतन पानी भर बाल्टी डाल दी तो विलयन का आयतन ज्यादा हो गया, विलयन का आयतन बहुत बड़ा हो गया। हाँ, आयतन तो बढ़ गया, आयतन तो बढ़ गया, लेकिन इस बड़े आयतन में अब ये आयन चले गए, ये आयन क्या हो गए? पूरा हो गए। पहले एकांक आयतन में एक मिलीलीटर में या एक घन सेमी में आयनों की संख्या ज्यादा थी, यानी 100 थी। अब यहाँ आयन आयन माना कि रह गए 20। कितने रह गए विद्यार्थियों? 20 आयन रह गए। तो क्या 100 आयनों द्वारा ले जाया जाने वाला आवेश और 20 आयनों द्वारा ले जाया जाने वाला आवेश बराबर होगा? नहीं सर, ज्यादा आयन होते हैं ज्यादा आवेश ले जाते हैं, कम आयन होते हैं तो कम आवेश ले जाते हैं। कम आवेश ले जाते हैं यानी चालकता कम होती। बात समझ में आ गई? मैं आपको ये समझाना चाह रहा था कि जब हम डाइल्यूशन बढ़ाते हैं तो सांद्रता घटती है और परिणाम स्वरूप और परिणाम स्वरूप चालकता घटती है, चालकता घटती है। ध्यान देने का क्या ध्यान देने का यह ध्यान कि आयतन बढ़ाने पर या तनुता बढ़ाने पर एकांक आयतन में आयनों की संख्या घट जाती है, इसलिए चालकता घटती है। मेरे प्यारे।
साथी समझ गए। अगली बात करते हैं अब मोलर चालकता की और तुल्यांकी चालकता की। ध्यान दीजिए मित्रों, मोलर चालकता और तुल्यांकी चालकता, चालकता और आयतन का गुणनफल है। क्या है? चालकता और आयतन का गुणनफल है। तो इसका परिणाम कुछ अलग होगा। हमने अभी ये बात की कि जब तनुता बढ़ाते हैं, क्या करते हैं? आयतन बढ़ाते हैं, तनुता बढ़ाते हैं, विलायक मिलाते हैं, सांद्रता घटाते हैं, तो चालकता के मान में वृद्धि होती है। लेकिन तब सर जी आयतन भी बढ़ता है। तो आपको क्या लग रहा है? आपको ये लग रहा होगा कि मोलर चालकता तनुता बढ़ाने पर बढ़ती है, ऐसा लग रहा है ना? हाँ, है तो ऐसा ही, लेकिन इसको समझेंगे अलग ढंग से। कैसे? ये सिंबल रॉन्ग हो गया, दोबारा लिखते हैं। क्या मैं ये कहना चाह रहा था कि जब विलयन का आयतन बढ़ाते हैं, विलयन की तनुता बढ़ाते हैं, तो चालकता घटती है और आयतन बढ़ता है। ध्यान दीजिए, तनुता बढ़ाते हैं, सांद्रता घटाते हैं तो चालकता कम होती है, क्योंकि एकांक आयतन में आयन कम होते हैं। अब मोलर चालकता पर तनुता के प्रभाव की बात करते हैं, ठीक है। तो हम ये देख रहे हैं मोलर चालकता बराबर होता है चालकता गुणा आयतन या चालकता गुणा तनुता। इस आयतन को मैं आपके लिए सरल करके तनुता बोल देता हूं, तनुता लिख देता, ठीक है ना। या मैं इसको कह दूंगा तनुता बराबर होता है तनुता सांद्रता के क्रमानुपाती होती है, ठीक। हम पहले एक इसको ही लेते हैं। मोलर चालकता, चालकता और आयतन या तनुता का गुणनफल होता है। जब हम आयतन बढ़ाते हैं, क्या करते हैं? आयतन बढ़ाते हैं, चालकता घटती है, के घटता है। अब इन दोनों का रिजल्टेंट, परिणामी प्रभाव मोलर चालकता के मान को बदलेगा, इफेक्ट करेगा। तो ध्यान दीजिए मित्रों, जब हम तनुता बढ़ाते हैं तो चालकता के मान में कमी थोड़ी आती है, कम आती है, और आयतन के मान में वृद्धि, तनुता के मान में वृद्धि अधिक होती है। मान लीजिएगा, मान लीजिएगा आयतन बढ़ाने पर या तनुता बढ़ाने पर के के मान में दो की कमी आती है। कितनी? दो की। और तनुता के बढ़ाने से बी के आयतन के मान में माना कि आठ की वृद्धि, कितनी? आठ की। तो कमी की तुलना में यह वृद्धि ज्यादा है, इसलिए परिणामी प्रभाव क्या होगा? मोलर चालकता बढ़ेगी। यानी आप ये कह लें कि मोलर चालकता तनुता बढ़ाने पर बढ़ती है। ध्यान देंगे बेटा, ये ध्यान दीजिए।
कि मोलर चालकता समानुपाती तनुता, याद रहेगा, ये परीक्षा में आने लायक है, आया हुआ है। क्या ये बात, तनुता या आयतन बढ़ाने पर चालकता घटती है, क्यों? क्योंकि एकांक आयतन में आयनों की संख्या घटती है। तनुता या आयतन बढ़ाने पर मोलर चालकता बढ़ती है, क्यों? क्योंकि आयतन बढ़ने से उन आयनों के मध्य की दूरी बढ़ जाती है, आयनिक आकर्षण घट जाता है, वो अधिक मात्रा में आवेश को आसानी से इलेक्ट्रोडों की ओर ले जाते हैं। ध्यान दीजिए मित्रों, मोलर चालकता तनुता के साथ बढ़ती है, मोलर चालकता तनुता के साथ बढ़ती है, क्यों? क्योंकि आयनिक आकर्षण घट जाता है और संपूर्ण आयतन में, संपूर्ण आयतन में उपस्थित सभी आयन उस विद्युत अपघट्य के सभी आयन अधिक मात्रा में आवेश आसानी से ले जाते हैं, इसलिए तनुता बढ़ाने पर मोलर चालकता बढ़ती है। और यही बात, यही काम की बात तुल्यांकी चालकता पर भी लागू होती है। तुल्यांकी चालकता तनुता बढ़ाने पर या आयतन बढ़ाने पर बढ़ती है। हाँ, ये बात ठीक है कि तनुता बढ़ाने पर चालकता का मान घटता है, लेकिन चालकता के मान में जो कमी है डिक्रीजिंग वो लेस होता है, और आयतन या तनुता के मान में जो इंक्रीजिंग है वो मोर होता है, ठीक है ना। यानी ये अधिक है और ये कम है, ये अधिक और ये कम, यानी एक में परिवर्तन दो का, एक में परिवर्तन आठ का, ये दो घटा ये आठ बढ़ा, रिजल्ट क्या हुआ? एट माइनस टू सिक्स, बढ़ी गया है ना। और आई तो बात ही जी, इसलिए समझ में आ जाना चाहिए कि तुल्यांकी चालकता तनुता के समानुपाती होती है। मेरे प्यारे बच्चों को ये बात समझ में आई होगी। सवाल आएगा बेटा कि तुल्यांकी चालकता का मान तनुता बढ़ाने पर बढ़ता है क्यों? ध्यान दीजिएगा, तनुता बढ़ाने पर विलयन में उपस्थित आयनों के मध्य का अंतरायनिक आकर्षण घट जाता है, इसलिए अब आयन धन आयन ऋण आयन को या ऋण आयन धन आयन को आपस में जोड़े रखने के लिए खींचा खींची नहीं करते हैं और वो स्वतंत्रता से विपरीत आवेशित इलेक्ट्रोडों की ओर गमन करने लग जाते हैं। इसलिए तनुता बढ़ाने पर तुल्यांकी चालकता बढ़ती है, मोलर चालकता बढ़ती है, लेकिन चालकता घटती है। ये ये वाली बात को कंठस्थ करने का है।
ये वाली बात को आपको कंठस्थ करने का क्या है, तनुता बढ़ाते हैं सांद्रता घटती है और चालकता घटती है, तनुता बढ़ाते हैं सांद्रता घटती है, ये तो विलोमानुपाती है, इसमें तो याद करना रटने जैसा कुछ है नहीं। रिजल्टेंट इफेक्ट ये है, तनुता बढ़ाते हैं तो की चालकता बढ़ती है, तनुता बढ़ाते हैं उधर चालकता बढ़ती है। क्लियर? उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और हमारा जो मैटर है मिशन मेरिट 2023 में सवाल Board Exams में आकर रहेगा, क्योंकि पहले कई बार पूछा जा चुका है। अब हम रुख करते हैं अगले बिंदु की ओर। प्यारे मित्रों, यदि हम तनुता बढ़ाते ही जाएं या सांद्रता घटाते ही जाएं तो विद्युत अपघट्यों की चालकता पर क्या प्रभाव पड़ता है, ध्यान देने का। ध्यान ये देने का डियर students कि हमारे पास दो प्रकार के विद्युत अपघट्य हैं। एक प्रकार है प्रबल विद्युत अपघट्य और दूसरा प्रकार है दुर्बल विद्युत अपघट्य। मुझे ऐसी अपेक्षा है कि आप इन दोनों से वाकिफ हैं, यदि नहीं तो ध्यान देने का, बात को ध्यान से सुनिएगा। प्रबल विद्युत अपघट्य जो विलयन में पूर्णतः 100% आयनों में टूट जाते हैं, प्रबल विद्युत अपघट्य कहलाते हैं। और दूसरे वाले वे लवण या वे पदार्थ तो विलयन में शत प्रतिशत आयनित नहीं होते हैं, वियोजित नहीं होते हैं, वे दुर्बल विद्युत अपघट्य कहलाते हैं। ठीक, मेरा कहने का मतलब ये, प्रबल विद्युत अपघट्य के रूप में माना कि हमने NaCl लिया, माना कि KCl लिया, KNO3 लिया, माना कि HCl लिया, H2SO4 लिया, माना कि NaOH लिया। प्रबल अम्ल, प्रबल क्षार और लवण प्रबल विद्युत अपघट्य होते हैं, जबकि दुर्बल अम्ल, दुर्बल क्षार और दुर्बल अम्ल क्षार के लवण, ठीक है ना, वो दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं। ये हमने वीडियो फर्स्ट या सेकंड में चर्चा कर ली, जो आप देख चुके हैं, ठीक है ना, आज रिवाइज हो गया आपके। दुर्बल विद्युत अपघट्य कम आयनित होता है, इस बात को मुझे समझाना है तो आप ध्यान देने का। यदि NaCl को हम NaCl के 100 कणों को NaCl के 100 कणों को विलयन में डालें और वो 100 के 100 धन आयन Na प्लस और Cl माइनस में विभक्त हो जाए, आयनित हो जाए, आयनों में बदल जाए, तो हमारा ये मामला कहलाएगा शत प्रतिशत आयनन। लेकिन जब हम अमोनियम हाइड्रोक्साइड या एसिटिक अम्ल को C H three C double O H को विलयन में डालेंगे, इसको सी डबल ओ एच नहीं बोलते हैं, सी एच, ठीक है ना, तो इसके भी हमने 100 कण डाले लेकिन हमें आयन 5 ही प्राप्त हुए। ध्यान देने का, कण तो कितने डाले NaCl के बराबर, दोनों के 100 100 डाल दिए अलग अलग बाल्टी में पानी एक एक लीटर लेकर, लेकिन Na के आयन तो 100 मिल गए, यहाँ NH4 प्लस के आयन 5 ही मिले। कितने मिले? 5। इसको बोलते हैं आंशिक आयनन, आंशिक फ्यूजन। क्लियर? अब मैं बात करता हूं प्रबल विद्युत अपघट्य और दुर्बल विद्युत अपघट्य की चालकता सांद्रता से किस प्रकार प्रभावित होती है, तनुता से किस प्रकार प्रभावित होती है। ध्यान देना मित्रों, ध्यान दोगे एक ना? हाँ देंगे, आ जाइए। ये प्रबल विद्युत अपघट्य, प्रबल विद्युत अपघट्य। मैं ऐसा करता हूं, इसके मैटर को एक बार मिटा देता हूं, ध्यान देना। प्रबल विद्युत अपघट्य की चालकता पर सांद्रता या तनुता का प्रभाव समझ रहे हैं। Are you ready? Yes. ध्यान दीजिए। अभी हमने कहा कि NaCl एक प्रबल विद्युत अपघट्य है और इसे जब जल में घोलते हैं तो इसके सभी कण संपूर्ण मात्रा धनायन और ऋणायन में बदल जाती है। आयन तो पूरे के पूरे बन गए, यानी पूरा पदार्थ आयनों में तब्दील, कन्वर्ट, आयनित, वियोजित हो गया। ठीक है, ये हमने ले लिया पात्र। अब मैं बात कर रहा हूं प्रबल विद्युत अपघट्य की चालकता पर प्रभाव। तो मित्रों, अब इसके सारे कण आयनों में बदल गए, आयनन का तो कोई मामला बकाया रहा ही नहीं। अब हम यदि आयतन आयतन बढ़ाते हैं, क्या बढ़ाते हैं? ध्यान देना, क्या बढ़ाते हैं? आयतन। आयतन का मतलब है विलयन को तनु करते हैं, विलयन पतला करते हैं, पानी मिलाते हैं पतला ही होता है भाई। तो ये आयतन बढ़ेगा, आयतन बढ़ेगा तो यहाँ वियोजन की मात्रा या आयनन की मात्रा तो प्रबल विद्युत अपघट्यों में बढ़ नहीं सकती, क्योंकि पहले से ही जितने बन सकते थे उतने आयन बन गए। अब क्या होगा, केवल इनके बीच की दूरी बढ़ेगी। क्या बढ़ेगी? डिस्टेंस। और दूरी बढ़ने से प्रबल विद्युत अपघट्यों की चालकता में, पोलर चालकता में या तुल्यांकी चालकता में मामूली है। ध्यान देना मित्रों, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि प्रबल विद्युत अपघट्यों की पोलर चालकता और तुल्यांकी चालकता तनुता बढ़ाने पर प्रबल विद्युत अपघट्यों की मोलर चालकता और तुल्यांकी चालकता तनुता बढ़ाने पर बढ़ती है, लेकिन कम परिमाण में बढ़ती है, लेकिन कम परिमाण। अभी हमने समझा था कि तनुता बढ़ाने पर मोलर चालकता बढ़ती है, तनुता बढ़ाने पर तुल्यांकी चालकता बढ़ती है। मैं प्रबल विद्युत अपघट्य ले आया, क्या लाया मैं? प्रबल विद्युत अपघट्य। तो प्रबल विद्युत अपघट्य के केस में मित्रों विद्युत अपघट्य पहले से आयनों में कन्वर्ट है सौ प्रतिशत। अब विलयन में और विलायक मिलाने पर आयनों की संख्या में वृद्धि नहीं होती, केवल आयनिक आकर्षण घटता है, आयनों के मध्य की दूरी घटती है। और इस बात से, इस तथ्य से पोलर चालकता के मान में कोई बहुत अधिक वृद्धि नहीं होती, बहुत अधिक वृद्धि नहीं होती। इधर आओ, ये मैंने एक तरफ मोलर चालकता ली है और एक तरफ मैंने ली सांद्रता। क्या ली है? सांद्रता। हालांकि मैंने ये सांद्रता को रूट सी के रूप में लिखा है, आपको तो मैं इस कुछ समय के लिए इसको केवल सी मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? सी। अब प्यारे मित्रों ध्यान देना कि हम इस तरफ जाते हैं ग्राफ में तो सांद्रता में वृद्धि होती है। क्या होती है भैया? वृद्धि होती है। और इस तरफ आते हैं तो सांद्रता के मान में, माना कि यहाँ पांच है तो इधर आएंगे चार है, तीन है, दो है, एक है, जीरो होगा, इधर जाएंगे तो बढ़ेगा। बात तो समझ आ रही है ना? आ रही है, ठीक है। अब हम कोई प्रबल विद्युत अपघट्य लेंगे, क्या लेंगे? प्रबल विद्युत अपघट्य, और उसमें विलायक मिलाएंगे, विलयन को पतला करेंगे, डाइल्यूट करेंगे, तनु करेंगे, तो यह चालकता का ग्राफ इस प्रकार प्राप्त होता है। माना कि मेरे पास ये ग्राफ KCl का है, किसका है? ये ग्राफ है KCl का। ये ग्राफ क्या बता रहा है दोस्तों? ये बता रहा है कि जैसे जैसे हम सांद्रता घटाते हैं, लेफ्ट हैंड जाते हैं, जाते हैं बाईं ओर जाते हैं, तो ग्राफ धीरे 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 है। समझो रे, प्रबल विद्युत अपघट्यों की मोलर चालकता या तुल्यांकी चालकता सांद्रता घटाने पर या तनुता बढ़ाने पर बहुत कम मात्रा में बढ़ती है। क्लियर? चलो अगली एक बात और जोड़ देता हूं। यदि हम इस सांद्रता को घटाते जाएं, घटाते जाएं, अनंत घटा दें, कितनी? अनंत। कितनी घटा दें? इन्फिनाइट, इतनी घटा दें, या मैं यूं कह दूं सांद्रता को जीरो कर दें। सांद्रता को क्या कर दिया? जीरो। उस समय प्रबल विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता या तुल्यांकी चालकता कैसे ज्ञात होगी? अनंत तनुता पर, यानी विलयन का आयतन अनंत हो जाए तो उसको हम चालकता मापी से ज्ञात कर सकते हैं। यहां पर इस ग्राफ को हम देखते हैं, यदि इस ग्राफ को मैं, ये लास्ट बिंदु है, बहिर्वेशित कर दूं, क्या कर दूं? बहिर्वेशित, एक्स्ट्रा प्लॉट। एक्स्ट्रा प्लॉट का मतलब पीछे को बढ़ा दूं, दारून तोड़ दूं, पीछे को बढ़ा दूं, तो ये सांद्रता वाले इस वाई एक्सिस को यहां पर क्रॉस करता है, कट करता है। ये जो मान है, ये वाला इंटरसेप्ट अंतःखंड, ये आपके अनंत तनुता पर चालकता है, ये शून्य सांद्रता पर चालकता है। क्या बोला रे? मैं ये बोला कि अब यदि इस ग्राफ को पीछे बढ़ाते जाएं तो यहां पर ये ग्राफ क्रॉस करेगा, क्या करेगा? काटेगा। ये वाला बिंदु है, ये जीरो कंसंट्रेशन पर है। किस पर है भैया? जीरो कंसंट्रेशन पर है। तो इस शून्य सांद्रता पर अब इस विद्युत अपघट्य कौन सा, KCl की चालकता को अनंत तनुता पर या शून्य सांद्रता पर चालकता, मोलर चालकता या तुल्यांकी चालकता कहते हैं। या एक ध्यान देना भैया, इसे सीमांत मोलर चालकता या सीमांत तुल्यांकी चालकता भी कहते हैं। सीमांत मोलर चालकता या सीमांत तुल्यांकी चालकता भी कहते हैं प्रबल विद्युत के लिए। आइए।
इधर आइए, बात करते हैं। अब मैं लेता हूं दुर्बल विद्युत अपघट्य। इसकी दुर्बल, प्रबल वाला याद है ना? प्रबल वाला तो याद रह गया ना? दोबारा बोल देता हूं। प्रबल विद्युत अपघट्यों की चालकता सांद्रता बना बढ़ाने के सांद्रता बढ़ाने के साथ घटती है और सांद्रता घटाने के साथ बढ़ती है। तनुता बढ़ाने के साथ धीरे धीरे बढ़ती है। दुर्बल विद्युत अपघट्य की बात कर रहे हैं, तो पहले सुन लो होगा क्या होगा। ये दुर्बल विद्युत अपघट्य बहुत कम मात्रा में आयनित या वियोजित होते हैं। जब उसमें विलायक मिलाते हैं, क्या मिलाते हैं? विलायक, तो उनके आयनन या वियोजन की मात्रा भी बढ़ती है। मेरा कहने का सेंस ये है कि हमने पहले कहा था कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड कि 100 में से 5 कण आयनित होते हैं, और पानी डालें 6 हो जाएंगे, और पानी डालें 7 हो जाएंगे, और पानी डालें 8 हो जाएंगे, और पानी डालें, ये और और डाल रहा हूं मैं, आपके समझ तो आ रहा है ना? तनुता बढ़ा रहे हैं, वियोजन की मात्रा में वृद्धि होती है, आयनों की संख्या में वृद्धि होती है, जिससे तुल्यांकी चालकता में, मोलर चालकता में वृद्धि होती है। बात समझ में आई नहीं आई? इधर ध्यान देंगे, इस ग्राफ से समझिए बेटा, ध्यान आपका किधर है? आपके गुरुजी है, उधर होना चाहिए। मैं दुर्बल विद्युत अपघट्य की बात कर रहा हूं बेटा। दुर्बल विद्युत अपघट्य लेकर के यदि हम तनुता का प्रभाव जाने उसकी मोलर चालकता पर, तो ग्राफ इस प्रकार का प्राप्त होता है। कैसा हो गया? ऐसा, वो है वैसा और ये है ऐसा। अब ध्यान देना, इस ग्राफ से हम क्या समझते हैं? ग्राफ से हम ये समझते हैं कि जब हम तनुता बढ़ाते हैं, क्या करते हैं? तनुता बढ़ाते हैं, पानी मिलाते हैं, विलायक मिलाते हैं, सांद्रता घटाते हैं, इधर जाते हैं तो सांद्रता बढ़ती है, राइट हैंड साइड में सांद्रता का मान बढ़ता है और लेफ्ट हैंड साइड में आने तो सांद्रता का मान घटता है। ठीक, वहां तो देखो ग्राफ में धीरे धीरे वृद्धि हो रही है, ग्राफ की हाइट धीरे धीरे बैक आने पर बढ़ती है। यहां देखिएगा, यहां देखिएगा, यहां देखिएगा, यहां जब हम पीछे आते हैं, सांद्रता घटाते हैं या तनुता बढ़ाते हैं तो ग्राफ एकदम ऊंचा हो गया। ग्राफ क्या हो गया? एकदम ऊंचाई की ओर जा रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि दुर्बल विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता तनुता बढ़ाने पर बहुत अधिक मात्रा में बढ़ती है, अप्रत्याशित रूप से वृद्धि हो जाती है। अगली बात और इंपॉर्टेंट है, यदि हम इस तनुता को अनंत कर दें, तनुता को अनंत यानी सॉल्यूशन को वेरी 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 डाइल्यूट कर दें, बहुत अधिक मात्रा में, अनंत मात्रा में विलायक मिला दें, बहुत अधिक पानी डाल दें, तो, तो उसकी चालकता भी अनंत हो जाती है, उसकी चालकता भी अनंत होती है। तब हम इसको अनंत सांद्रता पर मोलर चालकता कहते हैं, अनंत तनुता पर मोलर चालकता कहते हैं। अनंत तनुता होगी तो प्यारे मित्रों सांद्रता जीरो हो जाएगी, तो हम ऐसा बोलेंगे सी टेंड्स टू, यानी सांद्रता कम हो जाएगी। जब तनुता अनंत होगी तो सांद्रता शून्य मानी जाएगी। उस समय मोलर चालकता को हम शून्य सांद्रता पर मोलर चालकता या सीमांत मोलर चालकता कहते हैं। क्या कहते हैं? सीमांत मोलर चालकता। तो ध्यान दीजिएगा, अनंत तनुता पर, क्या बोला मैं? अनंत अनंत तनुता पर या शून्य सांद्रता पर विद्युत अपघट्य विलयन की चालकता को सीमांत मोलर चालकता या सीमांत तुल्यांकी चालकता कहते हैं। परीक्षा में आएगा, परीक्षा में आएगा। क्या आएगा? अनंत तनुता पर या शून्य सांद्रता पर विद्युत अपघट्य विलयन की चालकता को सीमांत मोलर चालकता अथवा सीमांत तुल्यांकी चालकता कहते हैं। मोलर का मतलब पदार्थ की मात्रा मोल में ली गई है और तुल्यांकी का मतलब पदार्थ की मात्रा ग्राम तुल्यांक के रूप में ली है। अब मित्रों अगली बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है, आप ध्यान दे रहे हैं ना, दे रहे हैं ना, इधर ध्यान देंगे बेटा, ध्यान दे रहे हैं तो दुर्बल विद्युत अपघट्य के केस, प्रबल विद्युत अपघट्य के केस में, केस में स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट, प्रबल विद्युत अपघट्य के केस में जब हम इस ग्राफ को पीछे बढ़ाते हैं, एक्स्ट्रा प्लॉट करते हैं, बहिर्वेशित करते हैं, तो हमें शून्य सांद्रता पर मोलर चालकता और तुल्यांकी चालकता का मान ज्ञात हो जाता है। ये ये जो इंटरसेप्ट है ये शून्य सांद्रता पर मोलर चालकता है, ठीक है। और अब यहां आते हैं दुर्बल विद्युत अपघट्य केस में जब हम सांद्रता घटाते घटाते जीरो करेंगे, जीरो सांद्रता पर तो ये ग्राफ अनंत स्पर्शी हो जाता है। क्या हो जाता है? अब ये इसको, ये वाली है ना वाई एक्सिस वाली ये लाइन, रेड लाइन, इसको कट नहीं करता। क्या नहीं करता? क्रॉस कट नहीं करता। इसलिए हम जीरो कंसंट्रेशन पर, अनंत तनुता पर, शून्य सांद्रता पर दुर्बल विद्युत अपघट्य के लिए मोलर चालकता, चालकता या तुल्यांकी चालकता का मान ज्ञात नहीं कर सकते, ज्ञात नहीं कर सकते। प्यारे मित्रों ध्यान दीजिएगा, क्या प्रबल विद्युत अपघट्यों की जीरो सांद्रता पर मोलर चालकता और तुल्यांकी चालकता ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन दुर्बल विद्युत अपघट्य की सीमांत मोलर चालकता ज्ञात नहीं कर सकते, सीमांत तुल्यांकी चालकता ज्ञात नहीं कर सकते। किससे? इस ग्राफ से। किससे ज्ञात नहीं कर सकते? ग्राफ के बहिर्वेशन से दुर्बल विद्युत अपघट्यों की शून्य सांद्रता पर चालकता, सीमांत मोलर चालकता और सीमांत तुल्यांकी चालकता ज्ञात नहीं कर सकते। तो ज्ञात करेंगे ही नहीं, ऐसे ही छोड़ देंगे? नहीं, ज्ञात करते हैं। और इस काम में हमारी मदद की थी।
एक वैज्ञानिक ने, जिसका नाम था कोलराउश, कोलराउश। लेकिन ये मोलर चालकता और सांद्रता के वर्गमूल के बीच जो संबंध है ये भी हमें एक वैज्ञानिक ने दिया था, उसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। और वो वैज्ञानिक था, यहां कर लेता हूं चर्चा, डिबाई। कौन था? डिबाई। बाद में डिबाई की मदद कर दी हकल ने, और इन दोनों की मदद कर दी ऑन्सगर ने। डिबाई, हकल और ऑन्सगर तीनों ने मिलकर सांद्रता का विद्युत अपघट्यों की चालकता पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया और उन्होंने एक गणितीय समीकरण व्यंजक दिया, लैम्डा एम बराबर lambda infinitive M minus A गुणा रूट सी। यहाँ लैम्डा एम क्या है? किसी दी गई सांद्रता पर मोलर चालकता है। लैम्डा इन्फिनेटिव एम क्या है? अनंत तनुता या शून्य सांद्रता पर लवण की मोलर चालकता है। और सी क्या है? सांद्रता है। ए क्या है? ए को डिबाई कांस्टेंट कहते हैं, ए को डिबाई स्थिरांक भी कहते हैं। और विद्युत अपघट्यों के लिए ये अलग अलग होता है मित्रों, विद्युत अपघट्यों के लिए ए का मान भिन्न भिन्न होता है। कैसे होता है? जैसे हमारे पास NaCl है तो NaCl के लिए ए का मान वन इस टू वन यानी एक होता है। जैसे हमारे पास कैल्शियम क्लोराइड है तो कैल्शियम के लिए मान होगा ए का दो और Cl के लिए एक। जैसे हमारे पास AlCl3 है तो इसके लिए कांस्टेंट का मान होगा तीन और इसका मान होगा एक। माने आप मान गए, ये मायना निकाला आप निकाला आपने ये मीनिंग निकाला है कि डिबाई कांस्टेंट ए का मान उस आयन पर उपस्थित आवेश या संयोजकता के बराबर है। ये मान रख करके हम किसी दी गई सांद्रता पर मोलर चालकता का मान ज्ञात कर सकते हैं प्रबल विद्युत अपघट्यों की। इसकी प्रबल विद्युत अपघट्यों के लिए डिबाई हकल आंसगार का समीकरण लागू होता है। ग्राफ को एक्स्ट्रा प्लॉट करने से अनंत तनुता पर मोलर चालकता और तुल्यांगी चालकता प्रबल विद्युत अपघट्य के लिए तो ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन दुर्बल विद्युत अपघट्य के लिए कोई सहारा नहीं है। उस समय सहारा प्रदान किया कोलराउश ने। इसने? कोलराउश ने। और कोलराउश महोदय ने क्या कहा? कोलराउश ने यह कहा कि किसी विद्युत अपघट्य की चालकता में, किसी विद्युत अपघट्य विलयन की चालकता में उस विलयन में प्रेजेंट प्रत्येक आयन का चालकता के लिए विशिष्ट योगदान होता है। क्या बोला मैं? विद्युत अपघट्य के विलयन में चालकता के लिए उसके प्रत्येक आयन का विशिष्ट योगदान होता है और विद्युत अपघट्य की संपूर्ण चालकता उसके आयनों द्वारा प्रदत्त की जाने वाली चालकताओं के योग के बराबर होती है। इस बात को मैं यूं बोला, बोल रहा उसने यूं बोल के कहा, क्या कहा उसने? कहा कि अनंत तनुता पर, अनंत तनुता पर, अनंत तनुता की बात थी, वहां ज्ञात नहीं कर पा रहे थे, इसलिए अनंत तनुता पर किसी विद्युत अपघट्य विलयन की चालकता, कौन सी चालकता यहाँ है? पोलर चालकता, उसके धन आयन और ऋण आयन की पोलर आयनिक चालकता के योग के बराबर होती है। सुन लीजिए मित्रों, लिख लीजिएगा, अनंत तनुता पर किसी विद्युत अपघट्य विलयन की पोलर चालकता का मान उसके धनायन एवं ऋण आयन की पोलर आयनिक चालकताओं के योग के बराबर होता है। ध्यान दीजिए, यह लैम्डा ऐसा है, लवण के लिए लैम्डा यूं लिखा है और आयनों के लिए लैम्डे के ऊपर वो सिर लगा दिया, यानी इसका सिर कटा हुआ है, समझ रहे हैं ना? सॉल्ट के लिए ऐसा है और आयनों के लिए ऐसा है, ध्यान देना। यहाँ ये प्लस और ये म्यू माइनस, ये क्या है? आयनों की संख्या है। ये क्या है? नंबर ऑफ कैटायन और नंबर ऑफ एनायन है, धनायन और ऋणायन की संख्या है। ठीक है मित्रों, ये धनायन की संख्या, धनायन की संख्या और ये ऋणायन की संख्या। उम्मीद करता हूं यह बात आपको ठीक लग रही होगी। ठीक लग रही है तो हम आपको सिखा देते हैं कि किसी लवण के लिए हम किस प्रकार से ये समीकरण लिखते हैं। NaCl के लिए पहला एग्जाम्पल है NaCl के लिए। तो NaCl को जब जल में घोला जाता है तो ये Na प्लस आयन देता है और Cl माइनस आयन देता है। अब आप यहाँ देख रहे हैं ये एक एक आयन है, कितने? सोडियम भी एक है और क्लोराइड भी एक है। तो इसके लिए मैं लिखूं लैम्डा इन्फिनेटिव NaCl, या मैं ऐसा लिख भी सकता हूं और आपकी मर्जी ना लिखो तो भी चल जाएगा। तो उस केस में मैं क्या करूंगा, उस केस में मैं ये करूंगा, मैं आगे लिखूंगा लैम्डा इन्फिनेटिव Na प्लस जोड़ लैम्डा इन्फिनेटिव Cl माइनस. अब इनकी संख्या कितनी है? तो सर संख्या तो एक एक है, एक Na प्लस आयन है, एक Cl माइनस आयन है। तो मैं भले ही तो यहाँ एक लिखूं और भले ही मैं एक नहीं लिखूं। ठीक, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं सर आपके लिए दूसरा उदाहरण। यहां देखिएगा कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड को जब जल में घोलेंगे तो कैल्शियम द्विधनात्मक आयन देगा और दो Cl माइनस देगा। क्लियर? यहाँ कैल्शियम आयनों की संख्या वन और यहाँ Cl आयनों की संख्या दो। इसके लिए मैं लिखूं लैम्डा इन्फिनेटिव एम और सी ए सी एल टू, तो क्या बनेगा मेरे पास? मेरे पास संबंध बनता है लैम्डा इन्फिनेटिव कैल्शियम आयनों के लिए और जोड़ लैम्डा इन्फिनेटिव क्लोराइड आयनों के लिए। अब संख्या लिखो भाई, तो कैल्शियम के लिए संख्या एक है और क्लोराइड के लिए संख्या दो है। क्या ज्ञात कर रहे हैं हम? किसी विद्युत अपघट्य के लिए कोलराउश के नियम से अनंत तनुता पर या शून्य सांद्रता पर मोलर चालकता का मान ज्ञात कर रहे हैं। क्यों ज्ञात कर रहे हैं? क्योंकि परीक्षा में हमें ये मान दे देंगे कि सोडियम की चालकता इतनी है, क्लोराइड की चालकता इतनी है, तो NaCl की चालकता ज्ञात करो। अब हम इस तरह से ज्ञात कर सकते हैं। एक और ले लेते हैं। यदि हमारे पास एल्यूमिनियम सल्फेट है A L two S O four का होल थ्राइस, तो ये जब आयनित होगा तो बोलो क्या देगा? कईयों क्यों लग रहा है सर ये क्यों पूछ रहे हो बार बार, आता है हमारे को। अब एल्यूमिनियम आयनों की संयोजकता कितनी है, सॉरी एल्यूमिनियम आयनों की संख्या कितनी होगी बता दो। ए एल टू है ना, ये क्या लिखा है, यहाँ कितना होगा? एस ओ फोर का थ्राइस है, तीन है ना, तो यहाँ कितना होगा? तीन। ठीक है ना, ये बात ठीक है ना, आप सारे बच्चे जानते हो रे एल्यूमिनियम पर तो प्लस तीन संयोजकता होती है और सल्फेट पर माइनस टू होती है, और इनके आयनों की संख्या आ, अब इधर वाले और इधर वाले दोनों संतुलित है, दोनों ये एक बार आप लिख करके देख लेना, गिन लेना, संतुलित है। एल्यूमिनियम दो, एल्यूमिनियम दो, सल्फेट तीन, सल्फेट तीन, और ऊपर प्लस तीन और माइनस दो क्या है, ये तो उनका आवेश है, ये वैलेंसी है, ठीक है ना। तो हम इसके लिए लिखेंगे, ये इंपॉर्टेंट सवाल है मित्रों, इसलिए मैं इसको रेड पेन से नोट करता हूं, आप भी इसको रेड पेन से नोट कीजिएगा। A L two S O four का होल थ्राइस बराबर, अब मैंने ये लिख दिया लैम्डा इन्फिनेटिव और एल्यूमिनियम, और फिर लिख दिया प्लस लैम्डा इन्फिनेटिव और सल्फेट आयन। अब अब बारी है इनकी, इसकी संख्या कितनी है दो, इसकी संख्या कितनी है तीन, मैं यहां लिख देता हूं दो और मैं यहां लिख देता हूं तीन, ठीक है, बीच में प्लस थोड़ा हो गया हटा देते हैं। इस तरह से आपके पास एल्यूमिनियम सल्फेट की मोलर चालकता कोलराउश नियम द्वारा लिखने का तरीका मिल गया और ये Board Exams में आया। आप आएगा तो कर सकते हैं ना, है ना, कर सकते हैं ना मित्रों। आपको यदि ये दे दे कि एल्यूमिनियम आयन की मोलर चालकता क्या दे दे, एल्यूमिनियम आयन की मोलर चालकता का मान एक सौ उनतीस दशमलव पांच सीमन प्रति वर्ग मीटर या प्रति वर्ग।
सेंटीमीटर प्रति मोल है और सल्फेट आयन की का मान माना कि 131.5 है। आगे इकाई सीमन प्रति वर्ग सेंटीमीटर प्रति मोल है। तो एल्यूमिनियम सल्फेट की ज्ञात कीजिए, ये आयनों की है, किसकी है? आयनों की। और पूछ किसकी रहा है? लवण की। तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये समीकरण लिखना होगा, ये देखना होगा कि हाँ एल्यूमिनियम से दो आयन मिले, सल्फेट के तीन आयन हैं, तो इसको तो गुणा करेंगे दो से, इसको गुणा करेंगे तीन से। यानी मैं लिख देता हूं, आप यही उम्मीद करते हो ना कि सर आप लिखो, आप ये लो मैं लिखता हूं आपके लिए। सर वो गुणा एल्यूमिनियम कितनी है 129.5 प्लस सल्फेट की कितनी है, सल्फेट की 131.5, और कितने से गुणा करूं भाई, तीन से। अब तो तुम्हारे समझ में आई है ना, आ गई, रख मार के आगे आगे चलते हैं। तुल्यांकी चालकता ज्ञात करनी हो तो क्या ज्ञात करनी हो? तुल्यांकी चालकता। तुल्यांकी चालकता कौन से वाली तुल्यांकी चालकता? सीमांत। किससे ज्ञात करनी हो? कोलराउश के नियम से। तो ऐसे लिखते हैं सीमांत तुल्यांकी चालकता, अनंत तनुता पर तुल्यांकी चालकता के लिए कोलराउश का नियम है। अब अब ध्यान देना भाई, धन आयन की अनंत तनुता पर तुल्यांकी चालकता प्लस ऋण आयन की अनंत तनुता पर तुल्यांकी चालकता, ठीक है। मैं यहां लिखता हूं माइनस और यहां लिख देता हूं प्लस, ठीक। अब इन आयनों की जो संयोजकता है या जो संख्या है उसे हम भाग के रूप में लिखते हैं, इसे हम भाग के रूप में लिखते, किसके रूप में लिखते हैं? भाग के रूप में लिखते हैं। ध्यान देना, ध्यान देना, लवण के आयनन से प्राप्त आयनों की संयोजकता को भाग के रूप में लिख देते हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास कैल्शियम क्लोराइड है और ये आयनित होकर के Ca2+ और 2Cl- ये संयोजकता देता है, ठीक है ना। अब इसकी तुल्यांकी चालकता ज्ञात करनी हो तो क्या करेंगे, मोलर चालकता ज्ञात करनी हो तो क्या करेंगे, तो मोलर चालकता और कैल्शियम क्लोराइड देखना होगा तो मैं लिखूंगा।
Lambda infinitive calcium ion plus lambda infinitive Cl minus ion, और यह गुणा कर दूंगा दो का, किसका? अब मैं इसके लिए लैम्डा इन्फिनेटिव तुल्यांकी चालकता लिखूंगा, मेरे मुझे लिखना पड़ेगा लैम्डा इन्फिनेटिव ये two plus plus lambda infinitive Cl minus, और यहाँ ये दो दो आयन है इसके, ठीक है। अब कैल्शियम की संयोजकता कितनी है, यानी कैल्शियम कितना इलेक्ट्रॉन त्यागता है या कितना इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, उस संयोजकता को गुणा कर देंगे एक बट्टा से, इस संयोजकता को गुणा कर देंगे एक बट्टा से। बात समझ रहे हैं, बात समझ रहे हैं ना। अब हम क्या करेंगे, यहाँ जो टू सी एल है ना, इसको नहीं लिखेंगे। इस प्रकार हमारे पास तुल्यांकी चालकता ज्ञात करते हैं, आयनों की जो चालकता है उसमें संयोजकता का भाग दे देते हैं, ठीक है। मैं आपको एक सवाल दे देता हूं, माना कि एल्यूमिनियम की चालकता बारह दशमलव तीन सीमन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति मोल है और सल्फेट की चालकता तेरह दशमलव सीमन प्रति वर्ग सेंटीमीटर प्रति मोल है। अब आप लैम्डा इन्फिनेटिव ई क्यू और A L two S O four aluminium sulphate के लिए चालकता ज्ञात कीजिए। आप लिखिए, देखता हूं मैं आप गलत लिखते हैं या सही लिखते हैं। लिख दिया होगा, ध्यान दीजिए। Lambda infinitive A L three three plus lambda infinitive S O four minus, इसके बटे इसके बटे दो, इसके बटे तीन। अब रख दो मान, अब रख दो मान, क्या रखोगे मान? बटे छः, इसका मान बारह पॉइंट तीन प्लस इसका मान तेरह पॉइंट दो, जोड़ देना, भाग दे देना, मान आएगा सीमन प्रति वर्ग सेंटीमीटर प्रति मोल के रूप में ज्ञात करते हैं। ये परीक्षा का सवाल है, आपको समझ में आया है और परीक्षा में आएगा तो आप कर लेंगे।
संबंध मोलर चालकता और तुल्यांगी चालकता में क्या संबंध, मोलर चालकता और तुल्यांगी चालकता में क्या संबंध है। मैं ये कहना चाह रहा हूं, ये मोलर चालकता है और ये तुल्यांगी चालकता है, इन दोनों में रिलेशन ज्ञात करते हैं। हम लोग जानते हैं मोलर चालकता बराबर होता है के इंटू एक हजार बटे एन, और आप जानते हो तुल्यांगी चालकता बराबर होता है के इंटू एक हजार बटे, माफ करें भैया यहाँ बोला मिट गया, माफ क्या करें, के इंटू एक हजार बटे यम मोलरता लिखना था और यहाँ लिखना है एन। वहां मोलरिटी के लिए कैपिटल एम और यहाँ नॉर्मलिटी के लिए एन लिख दिया, ठीक है। और इन दोनों में संबंध ज्ञात करते हैं। संबंध ज्ञात करने के लिए लैम्डा एम बटे लैम्डा ई क्यू बराबर, ये मान रख दूं के इंटू एक हजार बटे एम और बटे के इंटू एक हजार बटे एन। तो इससे ये मसाला कट गया, ये ऊपर चला गया और हमारे पास हो गया एन बटे एम। क्या हो गया, एन बटे एम, ठीक है ना, बात समझ में आ गई ना। इस तरह से ज्ञात कर लेते हैं। यदि हमारे को सिंपली ज्ञात करना हो तो लैम्डा एम बटे लैम्डा ई क्यू। अब मोलरता और नॉर्मलता क्या क्या होती है, तो आप सभी बच्चे जानते हैं या रफ वर्क करते हैं। नॉर्मेलिटी बराबर होता है और मोलरिटी बराबर होता है। क्या होता है मोलरिटी बराबर? पदार्थ का भार बटे पदार्थ का अणुभार गुणा एक हजार बटे वी इन मिलीलीटर। और इस केस में पदार्थ का भार बटे पदार्थ का तुल्यांगी भार गुणा एक हजार बटे वी इन एम एल, एम एल, ठीक है ना। अब ये मान यहां रखूं तो, तो हमारे पास संबंध जो निकल कर आएगा, आप रख सकते हैं ना ऐसा नहीं, आप ऐसा रख सकते हैं। तो हमारे पास पहले लिख दूं W बटे ई, थोड़ा ज्यादा नजदीक हो गया, W बटे ई गुणा एक हजार बटे we divide by लाल पेन W बटे एम गुणा एक हजार बटे वी. प्यारे मित्रों, इससे ये कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो गया, तो हमारे पास क्या आया, एम बटे डब्ल्यू, सॉरी ई बटे एम, नहीं एम बटे ई। तो लैम्डा एम बराबर लैम्डा ई क्यू बराबर एम चला गया पर और ई रह गया नीचे, ऐसा ही होगा ना, एम बटे ई।
इस प्रकार का संबंध हमारे पास निकल करके आता है, हमारे पास प्राप्त हो जाता है, ठीक है ना। एन और नीचे एम, तो एम बटे ई, बिल्कुल ठीक है। इस प्रकार तुल्यांगी चालकता, मोलर चालकता, कोलराउश का नियम, डिबाई हकल आंसगार समीकरण, सांद्रता पर प्रभाव, तनुता का प्रभाव हमने आज कंप्लीट कर लिया। और इस कंप्लीटनेस के साथ साथ अब हमारे पास एक सिंपल सा टॉपिक बचा है, कोलराउश के नियम के अनुप्रयोग। मित्रों, अगले वीडियो में कोलराउश के नियम के अनुप्रयोग और इस रिलेशन से रिलेटेड टोटल टाइप के मल्टीपल चॉइस एमसीक्यूज, अति वेरी शॉर्ट नोट, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, लघुत्तरात्मक प्रश्न और संख्यात्मक प्रश्न लेकर आपके समक्ष अगले वीडियो में तैयार। तब तक आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन को दबाइए।